आपने अक्सर नोटिस किया होगा कि bcci का हेड हमेशा एक बहुत ही पॉलिटिकली इन्फ्लुएंशियल पर्सन होगा। एक समय था जब शरद पवार इन स्पोर्ट्स बॉडीज पे रूल करते थे क्योंकि उस वक्त उनकी सरकार पावर में थी, और आज अमित शाह के बेटे jay shah bcci पे डोमिनेट करते हैं। सोचने वाली बात है कि अगर कोई बड़ा क्रिकेटर bcci का हेड बनता है तो वो बहुत अच्छे से अंदर की चीजों को समझता है, उसके पास एक्सपीरियंस है और वो bcci को ज्यादा अच्छे से मैनेज कर सकता है। लेकिन फिर भी ये पॉलिटिशियंस क्यों अपनी टांग अड़ाए रहते हैं? क्या सच में bcci बहुत बड़ा पैसा बनाने की कोई मशीन है? अगर इसमें करप्शन हो रहा है तो आखिर किस लेवल पे हो रहा है? एक सौ चालीस करोड़ के देश में आखिर क्यों ऐसा हुआ कि भारत सिर्फ दो बार क्रिकेट जीत पाया है, जबकि ऑस्ट्रेलिया जैसा देश जिसमें सिर्फ ढाई करोड़ आबादी है वो पांच बार क्रिकेट जीत जाता है। हम पाकिस्तान से कहते हैं घर में घुस कर मारेंगे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया हमारे घर आता है और बुरी तरीके से हम भारतीयों की पिटाई करके हमारी आंखों के सामने वर्ल्ड कप छीन के चला जाता है। bcci के अंदर चल रहे सभी कमियों को और इसके अंदर की गंदगी को जानने से पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर bcci का रेवेन्यू मॉडल क्या है, बिजनेस मॉडल क्या है, और तब हमें ये जवाब मिलेगा कि आखिर सारे पॉलिटिशियंस जो रूलिंग पार्टी के होते हैं वो क्यों bcci के हेड बनना चाहते हैं। किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में सरकार स्पोर्ट्स में ज्यादा इंटरफेयर नहीं करती है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर देगी, फाइनेंशियल एड भी दे सकती है, लेकिन मैनेजमेंट कमेटी और सिलेक्शन कमेटी में गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करती है, क्योंकि वहां पे एक डर रहता है कि गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस से पॉलिटिकल इंटरफेरेंस हो जाएगा और उसके बाद भाई भतीजावाद, जिसे हम नेपोटिज्म या क्रोनिज्म कहते हैं, वो बढ़ जाएगा। स्पोर्ट्स में कोई पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ना हो और सिर्फ अच्छे टैलेंट को चुना जाए, इस वजह से सरकार हमेशा स्पोर्ट्स बॉडीज से दूर रहती है। इनफैक्ट पॉलिटिकल इंटरफेरेंस के चलते फीफा ने ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को बैन कर दिया था। क्रिकेट की बात करें तो आईसीसी का पहले नाम इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस था और ये बॉडी अलग अलग कंट्रीज के बीच में इंटरनेशनल क्रिकेट ऑर्गेनाइज करवाती थी। नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स में कैलकाटा क्रिकेट क्लब आईसीसी से मीटिंग करता है। इसके बाद नाइनटीन ट्वेंटी एट में bcci बनता है और आईसीसी ने bcci को मान्यता दी कि आप इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे। bcci को मद्रास में एक दिसंबर नाइनटीन ट्वेंटी एट को स्टैब्लिश किया गया था under act twenty one of eighteen sixty और स्वतंत्रता के बाद तमिलनाडु सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट नाइनटीन सेवेंटी फाइव के तहत इसको रजिस्टर किया गया। और यही रीजन है कि bcci जो भी कमाती है उसमें से कुछ भी टैक्स गवर्नमेंट को नहीं जाता है। इसी तरह गवर्नमेंट भी bcci को कोई एड या फिर कोई सपोर्ट नहीं देती है। दो हज़ार सोलह सत्रह में सरकार के रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने bcci पे क्लेम किया कि जब वो आईपीएल से करोड़ों रुपए कमा रहे हैं तो फिर टैक्स क्यों नहीं भरते हैं। मामला इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल तक पहुंचता है और दो हज़ार इक्कीस के एक ऑर्डर के हिसाब से bcci आईपीएल के सारे प्रॉफिट्स क्रिकेट को प्रमोट करने में लगाती है, इसलिए अभी भी bcci की कोई भी इनकम इंक्लूडिंग जो प्रॉफिट्स आईपीएल से आते हैं वो टैक्सेबल नहीं है। और इस तरह इनकम टैक्स एक्ट का सेक्शन ट्वेल्व ए bcci पे एप्लीकेबल होता है, जिसके तहत उसे टैक्स एग्जेम्पशन मिलता है। हालांकि प्लेयर्स कोई भी पैसा कमाते हैं, चाहे वो क्रिकेट मैच खेल के या फिर आईपीएल से, वो टैक्सेबल रहता है। अब सवाल उठता है कि जब B C C I not for profit organisation है तो ये पॉलिटिशियंस उसमें अपनी टांग क्यों अड़ाते हैं, उन्हें यहाँ पे क्या फायदा मिल रहा है? देखिए, पूरी दुनिया में मैचेस दो तरीके से होते हैं, एक बायलेटरल मैचेस होते हैं, दूसरा I C C tournament. I C C future tours programme हर दस दस साल का निकालता रहता है। इसमें टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी मैचेस का पूरा शेड्यूल दस साल का रहता है। यहाँ पे दो देशों के बीच में जो बायलैटरल टूर्नामेंट होता है इसमें सारा पैसा दोनों कंट्रीज के रिस्पेक्टिव बोर्ड्स लगाते हैं। आई सी सी सिर्फ स्कूल के उस प्रिंसिपल की तरह होता है जो ना तो कोई सब्जेक्ट स्टूडेंट्स को पढ़ाता है, ना ही उसका कोई डायरेक्ट स्टेक होता है बच्चे की क्लास की परफॉर्मेंस से। तो मान सकते हैं कि अलग अलग देश के क्रिकेट बोर्ड्स वो टीचर्स की तरह हैं, वहीं जो क्रिकेट टीम्स हैं वो स्टूडेंट्स की तरह हैं जो जाके मैचेस में परफॉर्म करते हैं, और इन पे सिर्फ मॉनिटरिंग का काम एक प्रिंसिपल की तरह आई सी सी करता है। और हर मैच में कमाया हुआ टोटल पैसा दोनों देशों के बोर्ड्स आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। आई सी सी का मेन रोल होता है इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स जैसे वर्ल्ड कप करवाना। जिस कंट्री में आई सी सी के टूर्नामेंट्स होते हैं वहां पे जो भी रेवेन्यू कलेक्ट होता है वो आई सी सी और होस्ट नेशन में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, और आई सी सी जो पैसा कमाती है वो बचे हुए सभी बोर्ड्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। आई सी सी की net worth two point five billion है, जबकि bcci की net worth two point two five billion है, और ये दुनिया का सबसे रिचेस्ट क्रिकेट बोर्ड है। देखिए, मैच को कराने में पैसा लगता है, ग्राउंड का मेंटेनेंस, अंपायर, कमेंटेटर्स की सैलरी, टीम की hospitality, stumps, camera, flood light, security staff. लेकिन टूर्नामेंट कराने वाला बोर्ड इससे कहीं ज्यादा पैसा कमा लेता है लोगों का अटेंशन पाकर। कोई भी बिजनेस जब नया प्रोडक्ट बनाता है तो उसे अपने प्रोडक्ट की मेरिट्स लोगों तक पहुंचानी होती है और उसके लिए उसे चाहिए होती है भीड़, और एक क्रिकेट स्टेडियम से ज्यादा अच्छी भीड़ कहां पे हो सकती है। इनफैक्ट डिजिटल फॉर्म में जो लोग लाइव क्रिकेट देख भी रहे होते हैं ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पे या टी वी पे, वो भी एक ऐसी भीड़ होती है जहां तक कि प्रोडक्ट्स को बहुत अच्छे तरीके से पहुंचाया जा सकता है। और इसीलिए सबसे बड़ा रोल रेवेन्यू में प्ले करता है ब्रॉडकास्टिंग राइट। जो चैनल सबसे बड़ी बिडिंग लगाता है उसे मैचेस के लाइव टेलीकास्ट का ब्रॉडकास्टिंग राइट मिलता है। दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सत्ताईस के बीच में बीस टेस्ट, इक्कीस ओ डी आई और इकतीस टी ट्वेंटी मैचेस इंडिया में खेले जाएंगे। और क्रिकेट मैच के बीच बीच में जो एड्स चलते हैं वो पैसा देते हैं इन चैनल्स को जो कि लाइव टेलीकास्ट करते हैं किसी भी क्रिकेट मैच को। अब जैसे स्टार इंडिया ने छह सौ तेरह करोड़ में मीडिया राइट्स लिए थे दो हज़ार तेईस तक bcci से। अगर वर्ल्ड कप या कोई और आई सी सी टूर्नामेंट हो रहा है तो आई सी सी से राइट्स मिलते हैं। क्योंकि इंडिया में क्रिकेट की व्यूअरशिप बहुत ज्यादा है, इसलिए bcci सबसे ज्यादा पैसा कमाता है ये ब्रॉडकास्टिंग राइट्स बेच के as compare to other nations. जब भी कोई सीरीज हो रही होती है तो उस सीरीज के आगे कोई कंपनी का नाम लगा के उस कंपनी का प्रमोशन किया जाता है और इसे टाइटल स्पॉन्सरशिप कहा जाता है। जैसे पेटीएम इंडिया श्रीलंका सीरीज या फिर I P L को वीवो I P L कहा जाएगा। लोग जो स्टेडियम आते हैं, टिकट खरीदते हैं, उससे पैसा आता है। प्लेयर्स की किट होती है वो स्पॉन्सर्ड होती है, तो प्लेयर्स जिस टी शर्ट को पहन के मैच खेलते हैं उसमें अलग अलग कंपनीज अपना एड चलाती हैं। हर एक प्लेयर के बैट पे अलग अलग कंपनीज की स्पॉन्सरशिप होती है और स्ट्रेटेजिक टाइम आउट पे किस कंपनी का नाम आएगा उस पे भी बिडिंग होती है। इनफैक्ट अंपायर की टी शर्ट्स पे भी किस कंपनी का नाम होगा उस पे भी बिडिंग होती है। दो हज़ार बाईस में पेटीएम ने ये बिडिंग राइट्स जीते थे। ग्राउंड में जो बाउंड्री होती है चौके या छक्के की, वहां पे भी अलग अलग कंपनीज अपना एड चलाती है, वहां पे डिस्प्ले के लिए भी बिडिंग होती है और उसे भी पैसा कमाया जाता है। तो ये कुछ अलग अलग रेवेन्यूज होते हैं जिनके माध्यम से हर देश के क्रिकेट बोर्ड पैसा कमाते हैं। bcci दूसरे देशों के मुकाबले ज्यादा पैसा I P L से भी कमा लेता है, क्योंकि I P L उसने एक फ्रेंचाइजी के रूप में लॉन्च किया है और इसमें पचास परसेंट रेवेन्यू bcci रखता है, जबकि पैंतालीस परसेंट रेवेन्यू हर एक फ्रेंचाइजी टीम को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। जो पांच परसेंट रेवेन्यू होता है वो टॉप की फोर टीम्स में बांट दिया जाता है और इसमें सबसे बड़ा अमाउंट I P L जीतने वाली टीम को मिलता है।
आईपीएल के दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सत्ताईस के बीच में मीडिया राइट ऑलमोस्ट अड़तालीस हज़ार करोड़ के बिके हैं और अपने सभी रेवेन्यू स्ट्रीम से जो पैसा कलेक्ट होता है उसका bcci ने फिक्स डिपॉजिट किया हुआ है, जिसके इंटरेस्ट से भी bcci को अच्छा पैसा मिलता है। आईसीसी जब किसी भी बोर्ड को मेंबरशिप देती है तो उनसे ये प्लेज करवा लेती है कि जो भी पैसा वो कमाएंगे उस पैसे को वापस उस देश में क्रिकेट एज ए स्पोर्ट को प्रमोट करने के लिए यूज किया जाएगा। और देश के अंदर B C C I men's cricket, women's cricket और अंडर नाइनटीन की मेन और विमेन की क्रिकेट टीम को ग्रूम करता है और अपना पैसा इनके प्रमोशन में लगाता है। India A team, B team और डोमेस्टिक क्रिकेट को अपलिफ्ट और प्रमोट करने में लगाता है। और जैसे डोमिनोज और मैकडोनल्ड्स अपनी फ्रेंचाइजी देते हैं दूसरों को और अलग अलग शहरों में इनकी दुकानें लगती हैं, उसी तरीके से bcci की भी एक फ्रेंचाइजी है आईपीएल के रूप में। और आईपीएल ने bcci को दुनिया का सबसे रिचेस्ट बोर्ड बनने में बहुत बड़ी मदद की है। इनफैक्ट आईपीएल के चलते आईसीसी को एक अलग से विंडो बनानी पड़ी एफटीपी यानी फ्यूचर टूर्स प्रोग्राम करके। तो जब आईपीएल होता है तो आईसीसी अगर किसी दूसरे देश में कोई क्रिकेट करवाती भी है तो लोग उसे देखते नहीं है, ऑडियंस का अटेंशन स्पैन नहीं होता है उस क्रिकेट में। इनफैक्ट दूसरे देश के प्लेयर्स भी आईपीएल खेलना पसंद करते हैं क्योंकि यहाँ पे उन्हें ज्यादा पैसा मिलता है। इसलिए आईपीएल जब तक होता है तब तक इंटरनेशनल क्रिकेट में बहुत ज्यादा मैचेस होते नहीं है। इनफैक्ट पूरी दुनिया के वर्ल्ड क्रिकेट की अस्सी परसेंट इनकम सिर्फ एक देश इंडिया से आती है और हमारे देश में लगभग सत्तर करोड़ लोग क्रिकेट देखते हैं। किसी टूर्नामेंट में अगर इंडिया होता है तो उसकी अचानक से व्यूअरशिप बढ़ जाती है, वहां पे ज्यादा कंपनीज स्पॉन्सरशिप देना चाहती है। इनफैक्ट केन्या, श्रीलंका, जिम्बाब्वे जैसे देश जहां पे क्रिकेट बोर्ड्स की हालत काफी खराब है, वो ये रिक्वेस्ट करते हैं कि किसी तरीके से इंडिया के साथ मैचेस हो जाएं और अगर bcci उनके साथ मैच करवा देती है तो इन देशों के क्रिकेट बोर्ड्स फाइनेंशियल क्राइसिस से बाहर तक आ जाते हैं। इतना ज्यादा रेवेन्यू इनके देश के मैचेस अगर इंडिया के साथ होते हैं तो इनको हो जाता है। अगर किसी टूर्नामेंट में इंडिया जल्दी बाहर हो जाता है तो पूरे टूर्नामेंट की व्यूअरशिप धड़ाम से गिर जाती है। और इसीलिए दो हज़ार ग्यारह में जब इंडिया वर्ल्ड कप जीता था तब आईसीसी ने सबसे ज्यादा पैसा कमाया था उस वक्त। और जब भी कोई क्रिकेटर इंडिया की तरफ से खेलता है तो bcci पहले से ही उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेती है कि जब तक वो रिटायरमेंट नहीं ले लेता है तब तक वो bcci के अलावा किसी भी दूसरे क्रिकेट बोर्ड के साथ खेल नहीं सकता है, क्योंकि bcci को पता है कि एक क्रिकेटर का जब ब्रांड बन जाता है तो वो अगर किसी दूसरी जगह खेलने जाएगा तो अपने साथ बहुत सी व्यूअरशिप को ले जाएगा। तो इन that sense B C C I ने अपनी एक मोनोपोली बना के रखी हुई है। और इस प्रैक्टिस के खिलाफ एडम गिलक्रिस्ट ने आवाज भी उठाई थी, क्योंकि bcci अपनी फ्रेंचाइजी आईपीएल में तो दूसरे प्लेयर्स को बुला लेती है लेकिन अपने प्लेयर्स को दूसरे क्रिकेट लीग मैचेस में नहीं जाने देती है। लेकिन bcci के फाइनेंशियल क्लाउड के चलते कोई भी दूसरे देश का बोर्ड bcci को नाराज नहीं करना चाहता है। इनफैक्ट पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर रमीज राजा ने तो यहां तक कह दिया कि इंडिया पाकिस्तान के मैचेस ना होने की वजह से पाकिस्तान की हालत काफी खराब हो चुकी है और उनकी क्रिकेट बोर्ड बहुत संघर्ष कर रही है फाइनेंशियली। अब bcci इतना बड़ा जायंट सिर्फ मेंस क्रिकेट टीम की वजह से हुआ है, अगर विमेंस क्रिकेट टीम भी इसमें इंक्लूड हो जाए तो सोचिए bcci को कोई रोकने वाला नहीं होगा।
आज जब ऑडियंस का अटेंशन स्पैन कम हो रहा है तब लोगों को टी ट्वेंटी ज्यादा पसंद है, लेकिन फिर भी सभी क्रिकेट बोर्ड्स टेस्ट की वकालत करते हैं। अब ऐसा इसलिए क्योंकि टेस्ट क्रिकेट ज्यादा दिन का होता है, ज्यादा टाइम के लिए होता है और बोर्ड के पास ज्यादा टाइम होता है कंपनीज के एड्स और स्पॉन्सरशिप चलाने के लिए। और टी ट्वेंटी जो काफी कम टाइम का होता है उसमें बहुत छोटा स्लॉट होता है एड्स दिखाने के लिए, इसलिए सभी क्रिकेट बोर्ड चाहते हैं कि टेस्ट क्रिकेट कभी ना खत्म हो और इसीलिए टेस्ट चैंपियनशिप लाई गई, लेकिन उसका ज्यादा इंपैक्ट हो नहीं पाया। ब्रॉडकास्टर्स भी चाहते हैं कि उन्हें टी ट्वेंटी के राइट्स तो मिल जाए, लेकिन टेस्ट से वो दूर भागते हैं। लेकिन bcci भी चालाक है, वो टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी पूरा पैकेज के रूप में ब्रॉडकास्टर्स को देता है और कोई भी ब्रॉडकास्टर इन्हें अलग अलग नहीं ले सकता है। एक समय था नाइनटीन नाइंटी टू में जब bcci दूरदर्शन पे अपने मैचेस दिखाने के लिए पांच लाख रुपए देता था और जो टिकट से पैसा आता था सिर्फ वही कमाई होती थी bcci की। लेकिन उसके बाद इंडिया का साउथ अफ्रीका के साथ टूर होता है और वहां पे साउथ अफ्रीका के ब्रॉडकास्टर्स ये प्रपोजल रखते हैं कि bcci उनको ब्रॉडकास्टिंग राइट्स दे दें और ये अनडिस्क्लोज्ड अमाउंट इतना ज्यादा बड़ा था कि bcci के होश उड़ गए और उसके बाद कोर्ट में केस गया और bcci केस जीत जाती है। उसके बाद से जो भी ब्रॉडकास्टिंग राइट्स थे उसमें bcci को उल्टा पैसा मिलने लगा और आज ये पैसा हजारों करोड़ में है। इनफैक्ट आईपीएल में तो ये दो हज़ार तेईस से सत्ताईस के बीच में अड़तालीस हज़ार करोड़ का है। और फिर एक समय आया साल दो हज़ार में दूरदर्शन दो सौ चालीस करोड़ रुपए देता है bcci को ताकि मैचेस दूरदर्शन पे दिखाए जा सके। bcci के आगे बढ़ने का एक रीजन ये भी था कि यहाँ पे दूसरे क्रिकेट बोर्ड्स की तरह इतना करप्शन नहीं था, लेकिन फिर भी bcci के फंड्स को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे ब्यूरोक्रेट्स और पॉलिटिशियंस अक्सर अपनी टांग अड़ाए रहते हैं और इसी को चेक करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने लोधा कमेटी बनाई थी जो कि bcci में फर्दर इंप्रूवमेंट्स लाने के लिए कुछ नेसेसरी स्टेप्स को एनालाइज करे और रिकमेंड करे। ये मैच फिक्सिंग स्कैंडल्स को चेक करने के लिए, bcci के रूल्स को और स्ट्रिक्ट करने के लिए इस कमेटी ने किसी भी एडमिनिस्ट्रेटर की रिटायरमेंट एज सत्तर साल रखी, bcci प्रेसिडेंट का टेन्योर दो साल का किया और सभी bcci ऑफिशियल्स किसी बैटिंग में ना इन्वॉल्व हो इसलिए उन्हें अपने एसेट्स की समय समय पे डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी, इस तरीके के कुछ प्रोविजंस किए और इससे bcci की पूरी हायरार्की हिल गई और ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। लेकिन दो हज़ार सोलह में सुप्रीम कोर्ट के फाइनल जजमेंट में लोधा कमेटी की जीत होती है और bcci के सभी रिकमेंडेशंस को सिरे से खारिज कर दिया जाता है। इसके साथ ही दो हज़ार सोलह में शरद पवार पहला नाम बनता है जो मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट से रिजाइन करते हैं और फिलहाल लोधा कमेटी bcci पे पूरी नजर रखती है। तो इसलिए आज की तारीख में bcci में काफी ज्यादा ट्रांसपेरेंसी है as compare to older times. In fact दो हज़ार सत्रह में सुप्रीम कोर्ट ने bcci के प्रेसिडेंट अनुराग ठाकुर और उनके चहेते सेक्रेटरी अजय शिर्के को रिमूव किया उनकी पोजीशन से और चार एमिनेंट पर्सनैलिटीज जो अलग अलग बैकग्राउंड से थी उनको अपॉइंट किया जो कि bcci की रनिंग को देखें। और इस तरीके से पॉलिटिशियंस का एक बहुत बड़ा नेक्सस जो bcci के ऊपर की पोजीशंस को हैंडल कर रहा था और उस पर अपनी मोनोपोली बनाए हुए था वो अचानक से टूटता है और इसके लिए देश को, सुप्रीम कोर्ट को बहुत बहुत धन्यवाद देना होगा। और इसीलिए आपने देखा होगा कि बीच बीच में मैच फिक्सिंग के स्कैंडल्स जिसमें मोहम्मद अजहरुद्दीन, अजय जडेजा के नाम थे, या फिर स्पॉट फिक्सिंग जिसमें श्रीसंत का नाम आया था, या फिर आईपीएल बैटिंग स्कैंडल जिसमें शिल्पा शेट्टी के हस्बैंड राज कुंद्रा का नाम था, इस तरीके के स्कैम्स अब आना बंद हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने bcci में जो भी करप्शन या जो गंदगी थी उसको किस तरीके से लोधा कमेटी के थ्रू साफ किया, ये तो मैंने आपको बताया, लेकिन इंडियन जुडिशरी खुद बहुत बड़े फ्रॉड से गुजर रहा है। उस फ्रॉड को मैंने एक अलग वीडियो में एक्सपोज किया है, डिटेल्स जानने के लिए यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं।